दोस्तों, अगर आप भी Rohit Sharma को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो का भी लाइक करें। दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आज के दिन cricket जगत की दो सबसे मजबूत टीम आमने सामने थी। इस रोंगटे खड़े कर देने वाले महामुकाबले में ऑस्ट्रेलिया की टीम के कैप्टन मिचेल मार्श ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बल्लेबाजी के लिए भारतीय टीम को आमंत्रित किया, जिसके बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम को विस्फोटक शुरुआत दिलाने के लिए डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड की जोड़ी मैदान पर उतरती है। हालाँकि डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड टीम को अच्छी शुरुआत देने में कामयाब नहीं हो पाए, परंतु जसप्रीत बुमराह ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए भारतीय टीम को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक बहुत ही शानदार जीत दिला दी। तो आखिरकार कैसे जसप्रीत बुमराह की शानदार गेंदबाजी के बदौलत भारतीय टीम को जीत मिली, तो ये तो आप लोगों को बताएंगे ही, साथ ही इस मैच की रोंगटे खड़े कर देने वाली हाईलाइट का वीडियो भी हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं, तो जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। उससे पहले आपको क्या लगता है, जसप्रीत बुमराह, Rohit Sharma और Virat Kohli में से कौन है भारतीय टीम का सबसे खतरनाक खिलाड़ी? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का सबसे रोमांचक मुकाबला आज खेला गया, जहां पर इस मैच में ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन मिचेल मार्श ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बल्लेबाजी करने के लिए भारतीय टीम को आमंत्रित किया। इस बीच भारतीय टीम की तरफ से धुआंधार शुरुआत करने कप्तान Rohit Sharma के साथ Virat Kohli आते हैं, जहां पर Rohit Sharma ने पहली गेंद पर चौका लगाते हुए अपना और अपनी टीम का खाता खोला, तो दूसरी तरफ Virat Kohli ने भी दो रन के साथ अपना खाता खोला, लेकिन दोनों ही बल्लेबाज ज्यादा देर तक टीम को नहीं संभाल पाए। इसी बीच दूसरे ही ओवर में पैट कमिंस ने Rohit Sharma को विकेट कीपर के हाथों कैच आउट करा दिया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने आए ऋषभ पंत मैदान पर आए, लेकिन दूसरी तरफ से आज Virat Kohli टीम को देर तक संभालने में नाकामयाब रहे। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने के लिए सूर्य कुमार यादव आए, जो ऋषभ पंत के साथ मिलकर टीम को संभालने का काम करते हुए दिखाई दिए। इस बीच दोनों ही बल्लेबाजों ने पावर प्ले के समाप्त होने तक भारतीय टीम का स्कोर 55 रन दो विकेट के नुकसान पर बना दिए। ऐसे में दोनों ही बल्लेबाजों ने पावर प्ले के बाद भी तूफानी बल्लेबाजी जारी रखी और ऋषभ पंत इस बीच बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए नौवें ओवर के अंदर 55 रन बनाकर अपना अर्धशतक पूरा कर लिए। दूसरी तरफ से बैटिंग कर रहे सूर्य कुमार यादव ने भी बारहवें ओवर में 50 रन बना दिए। हालांकि दोनों ही बल्लेबाजों ने अर्धशतक लगाने के बाद बैक टू बैक अपना विकेट गंवा दिए। अब मैदान पर दोनों ही नए नवेले बल्लेबाज शिवम दुबे और hardik pandiya थे। इस बीच दोनों ही बल्लेबाजों ने टीम को आगे ले जाने का प्रयास किया, जहां पर hardik pandiya ने अच्छी पारी खेलते हुए 40 रन बनाकर नाबाद लौटे तो दूसरी तरफ शिवम दुबे भी 36 रन बना सके। इसी के साथ भारतीय टीम ने 20 ओवर में 211 रन बनाए। हालांकि इस लक्ष्य का पीछा करने जैसे ही ऑस्ट्रेलिया की टीम मैदान पर उतरी तो उनकी तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड आए। दोनों ही बल्लेबाजों ने ऑस्ट्रेलिया टीम को एक अच्छी शुरुआत देते हुए चार ओवर में 40 रन बना दिए, जिसके बाद पांचवें ओवर में गेंदबाजी करने आए जसप्रीत बुमराह ने खतरनाक दिख रहे ट्रेविस हेड को क्लीन बोल्ड कर दिया, जिसके बाद वार्नर भी रन आउट हो गए। अब क्रीज पर कप्तान मिचेल मार्श आए और टीम को संभालने का काम करने लगे, लेकिन उनकी यह कोशिश ज्यादा देर तक नहीं चली और जडेजा ने उन्हें पंत के हाथों कैच आउट करा दिया। मिचेल मार्श ने 15 रनों की छोटी सी पारी खेली। अब क्रीज पर ऑस्ट्रेलिया टीम के सबसे खतरनाक बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल की एंट्री होती है। मैक्सवेल ने आते ही दो लंबे लंबे छक्के लगाते हुए अपने इरादे साफ कर दिए, जिसके बाद सोलहवां ओवर लेकर जसप्रीत बुमराह आते हैं और मैक्सवेल नाम की आंधी को शांत कर देते हैं। अब ऑस्ट्रेलिया को ये मैच जीतने के लिए दो ओवरों में 26 रनों की दरकार थी और क्रीज पर थे कैमरन ग्रीन और पैट कमिंस की जोड़ी। वहीं 19वें ओवर में गेंदबाजी करने आए मोहम्मद सिराज के इस ओवर में दोनों ही बल्लेबाजों ने 17 रन ठोक दिए। अब 20वां ओवर लेके आए जसप्रीत बुमराह ने अपने इस ओवर में स्लोवर पे स्लोवर बॉल फेंक कर केवल छह ही रन दिए और भारत ने यह मैच दो रनों से जीतकर ऐलान कर दिया कि भारत इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के इरादे से आई है और वर्ल्ड कप जीतकर ही जाएगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि भारतीय टीम वर्ल्ड कप जीत पाएगी? हमें comment में अपनी कीमती राय जरूर दें।